हेलो सुटेटने उसमा अब लोग का स्वागत है और आज की रेक्टनों शुरू करेंगे उससे पहले दोस्तों टेक्नरोहेज मर्चरडाइस इस यह है थैंक ये थैंक ये थैंक ये थैंक ये वे बहुत सारे इन्टी कलर रहा है वहाँ पर वाइट ब्लू यह वो तो मैंने एक अपने तील विडियो बनाया है उसके बारे में आपको और डिटेल में बताद हूँ आप जाके देख लेना सब एडिकेटली रात के 11 बचे कल दाला था एकदम से क्यों वह बहुत एमर्जेंसी थी आप लोगो समझना बहुत ज़रूरी था कि जी ओके कॉल जो expensive क्यों है कैसे हुए तो डीटेल वीडियो बनाया था आप जाके से जिसमें भी हमें इंडिया में बहुत ग्रोथ यहां पर जो देखने को मिल रही है मैं आपको बता देता हूँ कि क्यू टू 2019 की यहां पर रिपोर्ट निकल कराई है एप्रिल और जून के बहीने की बीच में जहां पर बताया ज़रा है कि टाटा स्काई नहीं यहां पर जो वो डिश टीवी को पीछे छोड़ दिया हाले कि डिश लीट करता था इस बिजनस में लेकिन टाटा स्काई नहीं उसको पीछे छोड़ दिया और 32% मार्केट शेर उसका हो गया है तीस लाक नए कस्टमर्स जोड़े उसने इन महीनों के अंदर डिश उसके थोड़े नीचे एक पसंट 31% पर है और डिश ने 9 लाक कस्टमर्स जोड़े उसके नीचे आता है एटल डिजिटल टीवी जी हां और एटल ने कुछ 4 लाक जोड़े और उसके बाद यह बहुत सार विस्टि आप कौन से DTH की सर्विस इस्तेमाल करते हैं मैं करता हूँ एटल क्योंकि अभी मैंने रेसेंटल यहां पर लगाया वो एक्स्ट्रीम बॉक्स विस्टीम वैसे आप कौन सा करते है वह आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं तो यहांप दूस के दरफ से खावर आ रही है और OnePlus 70 Pro, OnePlus 70 Pro McLaren Edition हमें बताया कि London में launch हो चुके थे तो अच्छे phone से दोस्तों लेकिन इतना major improvement नहीं है अगर OnePlus 7 को OnePlus 70 से compare करेंगे तो अच्छे improvement है लेकिन OnePlus 7 Pro को OnePlus 70 Pro से करेंगे तो मुझे कोई major improvement यहां पर नहीं दिखा है लेकिन चलो ठीक है हाले कि OnePlus 7 Pro का 5G variant exist करता है अगर आपको नहीं पता है UK में exclusively available है और दूसरी country से अभी लोग ने नहीं रहा है और साथ में OnePlus 70 Pro का भी 5G आएगा जो आपको 2019 की end मिलेगा लेकिन 2020 से जितने भी OnePlus की phone आएंगे obviously OnePlus 8 वागरा जो भी आएगा उन सब में आपको 5G मिलेगा ऐसा पीटे लाओने कहा था देखते दोस्तों तब तक तो इंडिया में भी आ जाएगा और फिर हमें भी इस्तेमाल करने मिलेगा वैसे क्या आप excited है आप excited है 5G के लिए आप मुझे comment करके बता सकते है तो इब दोस्तों Nokia की तरफ से खबर आ रही है और Nokia 7.2 का छोटा भाई Nokia 6.2 ने भी इंडिया में entry करती है वैसे phone Nokia 7.2 भी काफ़ी expensive था साड़े 18,000 something था मैंने आपको unboxing दिया तब जाके देख सकते है अब यह Nokia 6.2 यहाँ पर आ चुका है दोस्तों इंडिया में जो price रखी गई है वो 16,000 रुपे की रखी गई है एक ही variant में मिलेगा 4.64 बाकी तो आपको पता है यह Snapdragon 636 जो बहुत पुराना processor है triple camera पेचे 16,000 आंट और पांच का आपको कुछ आट की सेल्फी है 37,000 मेच की बैटरी है और अच्छी pure view वाली डिस्पे मिलती है वगरा वगरा बस सब कुछ अच्छा है Nokia अपडेट्स भी काफी अच्छे पुश करता है और काफी genuine company ही है हमें पता है पहले अगर recharge किया है सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए यहाँ पर यहाँ पर यह अच्छी कबर है officially यहाँ पर GEO ने tweet करके यह बता है कि जिन लोगों ने 9th October या उससे पहले अगर recharge किया है तो जब तक उनका वो last recharge जो है उसका plan expire नहीं होता है तब तक के लिए वो यहाँ पर एकदम free में call कर सकते है मतलब 10 October के बाद से अगर आपने जो भी recharge किया रहेगा तो obviously आपको वो 1 minute 6 पैसे वो चार्ज हो जाएगे और उसके जो top up बगर है वो आपको अलग से करवाने पड़ेगे तो अगर आपने समझो 9 तारीक को 3 महीने वाला या 6 महीने वाला एक साल वाला भी recharge क्यों ना करवाया हो जब तक को expired नहीं होगा तब तक आप free call कर सकते है ने तो 10 October के बाद से अब सभी लोगों को वो charge हो गा ही होगा तो ऐसा कुछ थोड़ी relief मैंने यहां पर लेकिया होगा मुझे तो लगता नहीं कि काफी सारे लोग ने किया रहेगा मतलब ज्यादा महीनों का थोड़ी महीनों का करते हैं हमें कि 1 महीन या 2 महीन या 3 महीने लेकि थोड़ी relief है आप लोगों के लिए इसे वो वीडियो था कि देख लिए न आपको और भी टेटल मिल जाएगी तो दोस्तों Xiaomi की तरफ से cover आ रही है और Ice Universe द्वारा हमें ऐसा पता चल रहा है यह जब भी भी कुछ share करते tipster है जो बहुत authentic होता है उन्होंने या आपर ऐसा पता है कि Xiaomi में या पर उनकी जो note series थी न Mi Note वाली series की में बात कर रहा हूँ उसको वापस से restart करेगे और उसमें एक नया flagship smartphone launch करेगे जो Mi Note 10 के नाम से आएगा वो भी October की end के अंदर अभी India की कोई बात नहीं हुए और अगर आपको नहीं पता है तो बता रहे तो Mi Note की जो series थी ना दोस्तों ये 2-3 साल पहले की बात कर रहा हूँ में तब आई थी और Mi Note, Mi Note 2 और Mi Note 3 बस वो आखरी phone था जो 3 साल पहले आया था और उसके बाद हमें उसके बाद कोई भी नया Mi Note की series पर phone देखने को नहीं मिला था थोड़े बड़े होते, screen size भी अची होती है और flagship type की थोड़े specs होते है तो कुछ इस तरी की का ये phone है Xiaomi का देखते हैं दोस्तों क्या होता है Mi Note 10 वाकरे में ये आएगा नहीं आएगा और कैसा होगा ये तो जब आएगा तो ही मैं आपको इसके बारे में बता सकता हूँ जब दोस्तों Google की तरफ से ख़बर आ रहे है और 15 October को Google धमाल करने वाला है हमें पता है 4th generation Pixel smartphones आएगे Pixel 4, Excel वगेरा, एक smart watch भी वो लोग ला सकते है Pixel watch और एक prototype foldable smartphone का वहाँ पर दिखा सकते है जो New York में होगा और ये सब चीज़ समय शायद इंडिया में भी देखने को मिलेगी obviously premium होगा तो Google तो सब कुछ एक दिर महंगा ही लाएगा और यहाँ पर according to 9 to 5 Google इन्होंने इसा बता है जो Chromebook है Google का उसका ही शायद future वाला आप उसको नाम दे सकते है कुछ वैसी होगा अलगलख variants होगे नया type का आपको इसमें display देगा और बहुत कुछ नहीं चीज़ी देगा तो Pixelbook Go गूगल का ये laptop आ रहा है पता नहीं क्या price पर होगा और क्या कुछ खास होगा लेकिन इसकी कुछ पिच्चस निकल करा जो देखके लग रहा है कि शायद से ये possible है जो हो सकता है वैसे आप क्या excited है दोस्तो इस Google के event के लिए कि बहुत सारी चीज़ें वापर Google करेगा और क्या चीज़ आप चाहते हैं कि वह इंडिया में लिक्या है वह आप मुझे comment करके बता सकते हैं तो यह अब दोस्तो रियल्मी की तरफ से ख़बर आ रही है और दोस्तो पंदरा अक्टूबर को नियॉक में Google तो धमाल करेगा लेकिन रियल्मी दोस्तो तीन तीन जगा दे वह धमाल करेगा उसी दिन पंदरा तरिकी में बात कर रहा हूँ एक तो यॉर्प दूसरा चाइना हाले कि वहाँ पर तो लॉंच हो रहा है लेकिन तीसरा इंडिया में भी धमाल होगा क्योंकि लोग बहुत एक्साइड़ हो जाएगी कि अरे पर आप रियल्मी X2 Pro आ गया है 24-30 मिनिट में आपके फोन को जो फुल चार्ज करेगा और साथ में आपको NFC, Dual Band Wi-Fi, GPS ये वो क्या कुछ नहीं मिलेगा अरकीन नहीं हो रहा दोस्तों कि वापस से जुसके आज प्री बुकिंग जो शुरू हुई थी ना 11 अक्टूबर आज आदे घंटे में 1600 उनिट्स चोन ने डाले थे वो पूरे के पूरे सोल्ड हो गए Samsung Galaxy Fold की में बात कर रहा, 1,65,000 वर्थ ये स्मार्टपोन है जो बहुत महेंगा है डेलिकेट भी है, डर लगता है कि तोटना जाए, उसके बावजूद भी इतने सारे लोग ने पर्चीस किया 1600 उनिट्स सब निकल लगे, वो भी आदे घंटे के तरह, मेरा हाथ है इस हो रहा है कि मैं खुद भी अभी लेके ने, ट्राइ करके आप लोगों बता दो कोई चीज भीकती थी, तो एक घंटी बस्ती थी, उनके ओफिस में जो उनको पता चलता था, कि हाँ तब कुछ पर्चेस हुआ है, इमेजिन, अब पर्चेस होता होगा, तो कितनी घंटिया बस्ती होगी, कान की तो मा, तो आज की ने दूसे पर कतम होती इमित करता, आपको चलो, तो आज सब पानी पी लेते हैं, हलो सो टेक ने दूस में आप लोग का स्वागत है, और आज की देखनों शुरू करेंगे, उससे पहले दोस्तों, अगर आपने जियो के, जियो के, जो अभी कॉल एक्सपेंसिव हुए है ना, जो कुछ, वोच, एक, अगें,